पंजाब के मुख्यमंद्री भगवत मान शादी के बाद पहली बार अपनी पत्नी के साथ पैत्रे गाउं सतौच पहुचे इस दौरान ग्रामीनों ने उनका जोड़दार स्वागत किया गाउं की बुजर्ग महिलाओं ने सीयम मान और उनकी पत्नी को आश्रवाद दिया इस मौके पर सीयम अपनी पत्नी गुरप्रीत कौर, माहरपाल कौर और बेहनमन प्रीत कौर के साथ गुरदवारे में मत्था टेका उन्होंने पंगत में बैट कर लंगर भी चका वहीं सीयम के सतोच पहुचने पर गाउं को पुलिस चावनी में तब्दील कर दिया गया आपको बता दे कि सीयम मान पहले अपनी पत्नी गुरप्रीत कौर के साथ हेलिकॉप्टर के जरीए गाउं धरमगट पहुचे और वहां से कार के जरीए पुष्टेनी गाउं से तौच के लिए रवाना हुए थे वहीं ग्रामीडों को संबोधित करते हुए सीयम मान ने कहा पंजाब में शादिया बहुत महंगी हो गई है 60-70 लाक रुपे लगने लगे हैं जिसके बाद करजे में डूप जाते हैं फिर फासी लगानी पड़ती है साथ ही कहा कि गाउं में महला क्लिनिक खुला जाएगा जिससे लोगों को उपचार करवाने के लिए दूर शहर जाने के जरुरत नहीं पड़ेगी क्लिरिक में 100 प्रकार के टेस्ट फ्री होंगे गाउं की उपजाओ जमीन के लिए नहरी पानी की विवस्था भी की जाएगी ताकि किसान फसल को पानी दे सके सीम मान ने इस दौरान कॉमन वेल्थ केम्ज में प्रॉंस मेडल जीतने वाली पंजाब की बेटी हरजिंदर कौर को बढ़ाई भी दी साथ ही कहा कि पंजाब की दूसरी बेटियां भी ऐसे ही काम्याबी हासल करेंगी इसके लिए सरकार स्टेडियम बना कर देगी खेल से जोड़ी दूसरी सबदाएं उपलप्त कराएगी इस मौके पर उन्होंने इलाके के विकास के लिए भी गोशनाई की